नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं non perfect square root के बारे में। ओके, अभी तक हमने perfect square root निकालना जाना है, लेकिन आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि कोई non perfect square root है उसको हमें कैसे निकालना है। ठीक है, मान लो हमसे बोल दिया जाए कि बताइए 17 का square root क्या होगा, तो 17 को हमें सबसे पहले दो पार्ट्स में अलग-अलग करना है। कैसे? एक तो हो परफेक्ट स्क्वायर और दूसरा non perfect square. जैसे कि जो 17 है उसके पास में परफेक्ट स्क्वायर कौन कौन सा होगा? 16। 16 एक परफेक्ट स्क्वायर है, पता है सभी को। अगर 16 में हम 1 ऐड कर देते हैं तो कितना बनता है? 17। ठीक है, पहला तो क्या क्या है, इसको कुछ इस तरीके से अलग-अलग कर लेना, एक तो परफेक्ट स्क्वायर वाला पार्ट और एक non perfect square वाला पार्ट। दूसरा स्टेप हमारे पास क्या होगा, जो परफेक्ट स्क्वायर वाला है उसको तो क्या कर दो, उसका निकाल दो square root. 16 का जब square root निकालेंगे तो कितना आ जाता है, 4। अब अगला स्टेप क्या है, देखो अगर प्लस है ना तो प्लस लगा दो, अगर यहाँ पर माइनस है तो माइनस लगा दो। अब तो हमने प्लस किया है, ठीक है, तो प्लस कर दिया। अब यहाँ पर जो भी नंबर है वो यहाँ पर पुट कर दो सेम, और डिवाइड कर दो 2 इंटू यहाँ पर जो नंबर है इससे, ऐसे। ओके, तो यहाँ पर क्या बन गया, देखो 4 प्लस वन बाई एट यहाँ पर आ गया है, आ गया ना। इसको सोल्व कर लो, 4 प्लस वन बाई एट को क्या लिख सकते हैं, 0.1 और 2। ठीक है, तो 4.12 ये क्या आ गया, 17 का square root आ गया है। ठीक है, एक दो एग्जांपल और देखते हैं। सपोज करो हमसे पूछ लिया जाए, बताइए रूट ट्वेंटी टू का यहां पर क्या आएगा। ठीक है, हमसे 22 का square root यहां पर पूछ लिया गया है। तो 22 को सबसे पहले हमें देखना है कि कौन से नंबर के पास में, कौन से परफेक्ट स्क्वायर के पास में है। तो 22 है वो 25 के पास में है। 25 क्या है, परफेक्ट स्क्वायर है। अब लेकिन यहाँ पर 25 से क्या करना पड़ेगा, माइनस करना पड़ेगा, कितना, 3, तभी तो 22 बनेगा। ओके, दूसरा स्टेप हमारे पास क्या होता है, जो यहाँ पर परफेक्ट स्क्वायर है उसका कर दो square root. 25 का जब square root करेंगे तो कितना आएगा, 5। यहाँ पर साइन क्या है, माइनस का, तो माइनस लगा दिया। अगला क्या है, यहाँ पर जो भी नंबर है वो यहाँ पर लिखा, अपॉन में क्या कर दिया, 2 इंटू यहाँ पर जो नंबर होगा वो वाला, यहाँ पर क्या है 5, तो यहाँ पर 5 को पुट कर दिया। तो ये कितना आ गया, 5 माइनस थ्री अपॉन टेन आ गया ना। और इसको क्या लिख सकते हैं, 5 माइनस, देखो थ्री बाई टेन को हम लिख सकते हैं 0.3। ठीक है, तो 5 से जब 0.3 हम माइनस करेंगे तो कितना बनेगा, 4.7। तो कहने का मतलब है जो 22 है उसका square root कितना आएगा, 4.7। ओके, और देख लेते हैं।
मान लो हमें निकालना है 19 का square root. सबसे पहले हम क्या करेंगे, 19 को दो पार्ट्स में अलग अलग करेंगे, एक तो हो परफेक्ट स्क्वायर, दूसरा नॉन परफेक्ट। ठीक है, 19 किस परफेक्ट स्क्वायर के पास में है, 16 के पास में है। 16 में हमें ऐड करना पड़ेगा कितना, 3, तभी तो 19 बनेगा। दूसरा पार्ट 16 है, इसका क्या कर देना है, square root. 16 का square root कितना होगा, 4। यहाँ पर साइन क्या है, प्लस का, तो प्लस लगा दो। अगला जो हमारा पार्ट है, स्टेप है, वो क्या है, ये जो नंबर है इसको सेम रखो, अपॉन टू इंटू यहाँ पर जो नंबर आएगा ये, यहाँ पर क्या है 4, 4 कर दो, तो यहाँ पर कितना आ गया 4 प्लस थ्री बाई एट, ये आ गया। इसको सोल्व कर लो, 4 प्लस थ्री बाई एट को क्या लिख सकते हैं, देखो जीरो पॉइंट आठ तीन चौबीस, कितना बच गया सिक्स, आठ सात छप्पन, ठीक है, ये आ जाएगा फोर पॉइंट थ्री सेवन के आसपास, यानी कि रूट नाइनटीन इसकी वैल्यू कितनी आ गई फोर पॉइंट थ्री सेवन। ओके, चलिए हमें निकालना है रूट ट्वेंटी सेवन का, ठीक है। अब ट्वेंटी सेवन है वो कौन, किस परफेक्ट स्क्वायर के पास में है, ट्वेंटी फाइव के पास में। इसको हम क्या लिख सकते हैं, ट्वेंटी फाइव प्लस टू लिख सकते हैं। अब जो ट्वेंटी फाइव है इसका क्या कर देना है, square root. ट्वेंटी फाइव का square root कितना आएगा, फाइव। अगला स्टेप, यहाँ पर प्लस है तो प्लस लगा दो, जो यहाँ पर नंबर है वो number same upon two into यहाँ पर जो नंबर है, यहाँ पर कितना है फाइव है, टू से टू कैंसिल, यहाँ पर कितना आ गया फाइव प्लस वन अपॉन फाइव आ गया ना। अब देखो फाइव प्लस वन अपॉन फाइव की वैल्यू कितनी आ जाएगी, जीरो पॉइंट टू आ गई, ऐड कर दो फाइव पॉइंट टू, यानी कि थर्टी एट का square root कितना आएगा, फाइव पॉइंट टू आ जाएगा। आई बात समझ में? और एग्जाम्पल देख लेते हैं। मान लो हमें निकालना है रूट फोर्टी टू की वैल्यू, ठीक है, इसकी वैल्यू हमें फाइंड करनी है। सबसे पहले हमने देखा कि ये किस परफेक्ट स्क्वायर के पास में है, या तो 49 के पास में ले चलो या फिर 36 के पास में ले चलो, आपकी मर्जी है वहां ले चलो। मान लो हमने इसको लिख दिया 49 माइनस का 7 लिख सकते हैं। 49 इसका जो square root होगा वो कितना होगा, 7, ठीक है। यहाँ पर साइन किसका है, माइनस का, तो माइनस रख दिया। यहाँ पर जो नंबर है, नंबर कितना है सेवन अपॉन टू, और यहाँ पर जो नंबर है वो वाला, यहाँ पर कितना है सेवन, तो सेवन से मल्टीप्लाई, सेवन से सेवन कैंसिल हो गया, यहाँ पर कितना बचा seven minus one by two, ठीक है। Seven minus one by two की वैल्यू कितनी होती है जीरो पॉइंट फाइव, ये हमने रख दिया, तो seven minus zero point five कितना आ गया सिक्स पॉइंट फाइव। ओके, तो हम क्या बोलेंगे, जो फोर्टी टू है उसका square root कितना आएगा सिक्स पॉइंट फाइव आएगा।
ओके, ठीक है, 89 का निकालते हैं। 89 इसको भी हमें दो पार्ट्स में अलग अलग करना है। चलिए इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं 81 प्लस 8 लिख सकते हैं। 81 किसके पास में है, सॉरी किसका परफेक्ट स्क्वायर है, 9 का, यानी कि 81 का जो square root आएगा वो कितना आ गया, 9। यहाँ पर साइन किसका है, प्लस का, तो प्लस रख दो। यहाँ पर जो नंबर है उसको ऊपर रखो और अपॉन में 2 इंटू यहाँ पर जो नंबर है वो वाला ये रख दिया, ठीक है। 2 से काट दो, कितने में गया, 4 पे। इसको हम क्या बोलेंगे, four sorry nine plus four upon nine, nine plus four upon nine की वैल्यू कितनी आ जाएगी, देखो जीरो पॉइंट नौ चौक छत्तीस, ठीक है, नौ चौक छत्तीस, कुछ इस तरीके से चलता जाएगा। तो यहाँ पर आ गया नौ प्लस फोर फोर, सॉरी नौ पॉइंट फोर फोर, ठीक है। तो 89 का हमने क्या निकाल दिया, square root. Square root निकालने के बाद उसकी क्या वैल्यू आई है, 9.44, ओके। और जो रूट 92 है इसकी वैल्यू आप लोगों को कमेंट करके बतानी है कि इसका आंसर क्या आएगा, ठीक है। आई होप आप लोगों को क्लास समझ में आई होगी, ठीक है। अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, ठीक है। तो आज की क्लास यहीं पे समाप्त करते हैं। Thank you.